लोग गाइस आपका स्वागत है मेरे नए वीडियो में। तो सबसे पहले लोग बात कर लेते हैं कलिंगा सुपर कप के बारे में। सो कलिंगा सुपर कप में कल वो हुआ था जो कि लास्ट 12 साल से East Bengal के फैंस वेट कर रहे थे। तो फाइनली East Bengal ने एक ट्रॉफी जीता है, वो भी आफ्टर 12 इयर्स। 12 साल पहले उन लोगों ने फेडरेशन कप जीता था डेम्पो को हरा के, अब उन्होंने उड़ीसा को हरा के सुपर कप जीता है। और इसी के साथ साथ East Bengal ने एएफसी चैंपियंस लीग 2, मतलब जो जो अभी तो पहले तो एएफसी कप का नाम वैसे चेंज हो चुका है, एएफसी चैंपियंस लीग 2 हो चुका है। तो एएफसी चैंपियंस लीग 2 में अपना जो स्लॉट है उसको कंफर्म कर दिया है। और बहुत ही ज़्यादा कमाल का मैच हुआ है, स्टार्टिंग से लेकर एंड तक एक घमासान मैच हुआ है। क्योंकि अगर हम लोग देख ले तो स्टार्टिंग में तो उड़ीसा ने गोल कर दिया था, एक काफ़ी एक बढ़िया फिनिश था डिएगो मॉरिशियो की तरफ से। और फर्स्ट हाफ में स्कोर लाइन था 1-0। एंड फर्स्ट हाफ में ऐसा नहीं कि East Bengal अटैक नहीं किया, East Bengal ने एक्चुअली में कल का पूरा मैच स्टार्टिंग से लेकर एंड तक एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता है ना, एक टॉप क्लास क्वालिटी का गेम खेला है, जो कि देखने में काफ़ी ही ज़्यादा टॉप नॉच लग रहा था और एक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया गेम है लाइक East Bengal के लिए। तो फर्स्ट हाफ में स्कोर लाइन था 1-0। सेकेंड हाफ में East Bengal ने जो पेस है उसको पकड़ना स्टार्ट किया, पहला गोल किया नंद कुमार ने, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फिनिश, उससे भी ज़्यादा बढ़िया पास नावड़े महेश सिंह का। तो नावड़े महेश सिंह एंड लालचुंगनुंगा दोनों ही अवेलेबल थे, बट दोनों को ही as a substitute second half के स्टार्टिंग में उतारा गया था। एंड दोनों का इंपॉर्टेंस, दोनों का क्वालिटी आप सेकेंड हाफ में देख सकते थे कि यार कितना ज़्यादा टॉप नॉच परफॉर्मेंस उनके तरफ से और like you know top notch game. उसके बाद एक पेनल्टी मिला East Bengal को, जो कि टेक्निकली पेनल्टी नहीं था, लेकिन उससे पहले भी एक बॉक्स के अंदर फाउल हुआ था, जो कि एक्चुअली में जेन्युइन पेनल्टी था, जो कि East Bengal को नहीं मिला था, तो वो चीज़ स्क्वायर आउट हो जाता है। लेकिन इस पेनल्टी के चलते मुर्तज़ा फॉल को येलो कार्ड मिला था और सॉल क्रेस्पो ने वो पेनल्टी लिया, उनके ऊपर ही फाउल हुआ था, मतलब उनके ऊपर फाउल नहीं हुआ था, उन्होंने काइंड ऑफ एक्टिंग किया था, मतलब उन्होंने नहीं किया था, बोर्जा हेरेरा ने किया था, लेकिन हाँ पेनल्टी लिया था सॉल क्रेस्पो ने और वहाँ से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया गोल। लेकिन उसके देर कुछ ही देर बाद मुर्तज़ा फॉल को एक और येलो कार्ड मिला। जो पहला येलो कार्ड था वो तो खैर डिजर्विंग नहीं था क्योंकि कोई टच ही नहीं हुआ था, बट जो सेकेंड येलो कार्ड था वो काफ़ी हद तक डिजर्विंग येलो कार्ड था, बट अगर पहला नहीं होता तो उनको रेड कार्ड मिलता ही नहीं, तो वहाँ पे उनको एक रेड कार्ड मिला। उसके बाद टेन मैन के साथ Odisha full on attacking game ही खेलने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि वो हार रहे थे एक गोल से, और एकदम लाइक एकदम ही नाइन्टी सेवन लाइक सात मिनट का एक्स्ट्रा टाइम दिया गया था और एकदम नाइन्टी सेवेंथ मिनट में जाके ही गोल किया like you know Ahmed Jahouh ने, वो भी पेनल्टी में, जो कि जेन्युइन पेनल्टी था। लेकिन जो पेनल्टी मिला है उड़ीसा को, वहां पे रॉय कृष्णा का बहुत बड़ा क्रेडिट है, क्योंकि वो एक जो पूरा डिफेंस ब्रेकिंग जो पास होता है ना, वो दिया था डिएगो मॉरिशियो को, और मॉरिशियो ने काफ़ी स्ट्रेटेजिकली प्रोफेशनली पेनल्टी को अर्न किया, जो कि जेन्युइन पेनल्टी था। और उसके बाद अहमद जाहू ने पेनल्टी में काफ़ी कूलली कामली गोल किया। तो मैच गया एक्स्ट्रा टाइम में, तो एक्स्ट्रा टाइम में Clieton Silva ने East Bengal का होके एक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया इंटरसेप्शन के साथ गोल किया, पूरा उनका क्रेडिट। वहाँ पे कुछ डिफेंसिव लैप्स था, लेकिन इसी के साथ साथ East Bengal बन चुके कलिंगा सुपर कप के नए चैंपियन। अब अगर हम लोग कुछ प्राइजेस का देख ले तो जो बेस्ट डिफेंडर का अवार्ड वो हिजाजी माहिर को मिला है, बेस्ट प्लेयर का अवार्ड मिला है इसाक, जो कि काफ़ी वो डिजर्व करते हैं और काफ़ी टॉप नॉच परफॉर्मेंस रहा है उनका। बेस्ट अगर हम मिडफील्डर देख ले तो कोई दूसरा प्लेयर ही नहीं है अहमद जाहू को छोड़ के, और हाईएस्ट गोल स्कोरर का अवार्ड मिला है like you know Clieton Silva को, क्योंकि उन्होंने पांच गोल स्कोर किया है, वो भी कल के मैच में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट गोल स्कोर किया है। सो East Bengal काफ़ी टॉप फॉर्म में है, नजर आ रहा है वो गेम में। अब जो आने वाले मैचेस है उनमें डेफिनेटली मतलब ISL में उनका जो परफॉर्मेंस है वो और ज़्यादा निखर के आएगा, क्योंकि वो जो एक अचीवमेंट चाहिए था वह अचीवमेंट East Bengal को मिल चुका है। अब देखना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है कि ISL में परफॉर्मेंस कैसे रहता है। बट हाँ, no doubt very very congratulations to East Bengal for winning the Kalinga Super Cup 2023-24। अब देखते हैं एएफसी कंपटीशन जो नेक्स्ट साल होने वाला है उसमें East Bengal का ओवरऑल परफॉर्मेंस कैसा रहता है। नेक्स्ट लोग बात करते हैं Bengaluru FC के बारे में। तो Bengaluru FC ने साइनिंग कंप्लीट कर लिया Chinglensana Singh का। अब Chinglensana Singh के ऊपर काफी सारे टीम्स ने इंटरेस्ट दिखाया था, मोहन बगान उनमें से एक थे, लेकिन Chinglensana Singh ने भी बेंगलोर को चूज किया और बेंगलोर के साथ Chinglensana Singh का बात भी काफी हद तक आगे बढ़ चुका था। सो कल ये चीज ऑफिशियली बेंगलोर ने कंफर्म कर दिया कि Chinglensana Singh बेंगलोर में ही आने वाले और डील फाइनलाइज हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। सो ये अपने आप में काफी ज्यादा बेहतरीन डील है बेंगलोर के लिए, क्योंकि जो डिफेंसिव स्टेबिलिटी है बेंगलोर का वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है। इसी के साथ साथ अब हैदराबाद में ऐसे इतने सारे की प्लेयर्स थे, लेकिन सैलरी का इशू तो चल ही रहा है हर एक प्लेयर के साथ। तो ज़्यादातर प्लेयर्स जो है वो क्लब छोड़ के दूसरे क्लब में जाना ही प्रेफर कर रहे हैं। Chinglensana Singh भी उनमें से एक थे और इसी के वजह से Chinglensana Singh को हम लोग अभी बेंगलोर में देख पाएंगे और बेंगलोर में उनको फॉर श्योर एक काफ़ी बढ़िया प्ले टाइम मिलने वाला है। मतलब अभी तो वो जिस भी क्लब में जाते हैं उसमें ही उनको प्ले टाइम मिलता है, इसमें कोई नया बात नहीं है। लेकिन हाँ, देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि जो ISL में उनका परफॉर्मेंस बेंगलोर में आने वाले मैचेस में और जो second half of the season है उनमें कैसा रहता है एंड क्या ये जो साइनिंग है ये लॉन्ग टर्म तक जा पाता है या नहीं, या फिर नेक्स्ट ईयर के अंदर अंदर ही बेंगलोर इनको रिलीज कर देते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा देखने लायक चीज़ होगा। नेक्स्ट लोग बात करते हैं उड़ीसा के बारे में। तो उड़ीसा ने भी एक लोन डील कंप्लीट किया है, वो भी none other than Hitesh Sharma का। तो Hitesh Sharma एक काफ़ी क्रिएटिव मिडफील्डर है और फॉरवर्ड में अच्छा खासा सपोर्ट भी प्रोवाइड करते हैं। तो Hitesh Sharma का ये जो लोन डील है ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा एक्सेप्शनल लेवल का एक साइनिंग आप इनको कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि Hitesh Sharma काफ़ी एक तो प्लेयर बहुत अच्छे हैं और उनका ओवरऑल जो परफॉर्मेंस भी अगर आप लोग देख लोगे तो काफ़ी ज़्यादा सॉलिड परफॉर्मेंस है Hitesh Sharma का। सो हर हर एक एंगल से ही Hitesh Sharma का जो साइनिंग कंप्लीट किया उड़ीसा ने वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया साइनिंग है।
और मैं like you know Sergio Lobera ऐसे प्लेयर्स को काफ़ी अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं। तो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है कि Hitesh Sharma का ओवरऑल परफॉर्मेंस उड़ीसा में जो second half of the season उस पर कैसा रहता है असल में। नेक्स्ट लोग बात करें FC Goa के बारे में, तो आप लोगों को पता ही होगा कि संदेश झिंगन पूरे सीजन के लिए बाहर हो चुका है। मैंने कल के वीडियो में कर के बताया था, जिन्होंने नहीं देखा कल का वीडियो लोग देख सकते हैं, काफ़ी ऐसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूज़ था कल के वीडियो में भी। लेकिन हाँ, FC Goa अभी एक नया डिफेंडर ढूंढ रहा है, नया इंडियन डिफेंडर ढूंढ रहा है टू बी वेरी स्पेसिफिक, क्योंकि ओडा इंडिया ऑलरेडी है उनके पास, तो उनको एक नया इंडियन डिफेंडर चाहिए। अब जो एक्चुअली मार्केट में जो अच्छे डिफेंडर्स अवेलेबल थे, जैसे Chinglensana Singh, उनका तो वो साइनिंग कंप्लीट नहीं कर पाए, मेहताब सिंह का साइनिंग कंप्लीट होगा नहीं, और अभी के लिए तो कोई बहुत टॉप नॉच इंडियन डिफेंडर है नहीं। होर्मिपाम रिवा का भी सपना देखना बेकार है। सो लाइक you know नहीं है uh, गोवा के पास। अब मैनोलो मार्कस का एक और चीज़ के लिए काफ़ी पॉपुलर है, हम सबको पता है, वो प्लेयर्स को यूथ से पिक करके उनको डेवलप करके उनको नया बिग प्लेयर बनाना या फिर नया बिग थिंग बनाना, आ, जो कि मैनोलो मार्कस का काफ़ी स्मार्टली अच्छे तरीके से पुल ऑफ कर सकते हैं। ये कोई बहुत डिफिकल्ट टास्क नहीं होगा उनके लिए। सो, देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है कि FC Goa का नया डिफेंडर कौन होता है। बट हाँ, वो फॉर श्योर एक नया डिफेंडर का साइनिंग तो कंप्लीट करने ही वाले हैं, और शायद जिनका अनाउंसमेंट हम लोग एक दो हफ्ते के अंदर देख लें। सो, देखते हैं कि फाइनल FC Goa में नया डिफेंडर कौन आता है, नया इंडियन डिफेंडर। आप किसको देखना चाहोगे, आप कमेंट करके मुझे जरूर बताना। नेक्स्ट लोग बात कर लेते हैं Manchester United के बारे में। तो Manchester United ने इंटरेस्ट दिखाया विक्टर ओसिमैन के ऊपर। अब नेपोली के जो डायरेक्टर उन्होंने खुद कंफर्म कर दिया है कि विक्टर ओसिमैन इस समर लाइक इस विंडो के बाद, मतलब ये सीजन के बाद विक्टर ओसिमैन नेपोली छोड़ के जाने वाले। तो यूनाइटेड उनके लिए फॉर श्योर एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि नेपोली को भी एक ट्रांसफर फी चाहिए फॉर विक्टर ओसिमैन। और विक्टर ओसिमैन का जो रिलीज क्लॉज है वो one fifty million, one thirty million euros है, जो कि यूनाइटेड के लिए देना काफ़ी मुश्किल है। बट हाँ, अगर वो थोड़ा सा पुश करते अपने फाइनेंसेस को तो ये डील वो रिलीज क्लॉज देके भी टैग कर सकते हैं। लेकिन क्या 130 मिलियन यूरोज यूनाइटेड अभी देना प्रेफर करेंगे विक्टर ओसिमैन के लिए, ये काफ़ी ज़्यादा देखने लायक चीज़ होगा। नेक्स्ट में बात करें Al Hilal के बारे में, तो Al Hilal ने इंटरेस्ट दिखाया Romelu Lukaku के ऊपर। अब लुकाकू नो डाउट एक काफ़ी ज़्यादा कंप्लीट लाइक प्लेयर थे एक टाइम पे, अभी उनका फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, और Al Hilal ने काफ़ी बढ़िया सैलरी ऑफर किया है Romelu Lukaku को, जो कि सऊदी के क्लब्स इन जनरल भी करते ही है, कोई नया बात नहीं है, ये काफ़ी कॉमन सा बात है। सो देखते हैं कि क्या Romelu Lukaku Al Hilal में जाते हैं या नहीं। सो गाइस, ये था आज का वीडियो। I hope आपको ये वीडियो पसंद, अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, share करो उसके बीच में, एंड अगर आप इस चैनल में नए हो चैनल को subscribe करना भी मत भूलना, एंड बेल आइकन दबाना ताकि मैं जब भी अपलोड करूँ तो।